हेलो एब्रिवान वेलकम बैक लॉक्टाउन है और आपके बच्चे कुछ चकपटा और बाजार जैसा खाना खाना चाहते हैं तो आज की ये रेसिपी बिल्कुल ट्राइ कीजिए आज हम लेके आए हैं एक इंट्रस्टिंग सी रेसिपी बच्चों को ध्यान में रखते हुए एग मैयो सैन्विच एग मैयो सैन्विच हेल्दी और नियूट्रिशियस है और बिल्कुल कम इंग्रीडियन्स के साथ तुरंत बनने वाली रेसिपी है एग मैयो सैन्विच बच्चों और पढ़ों दोनों को पसंद आएगी तो चलें प्रॉसस स्टार्ट करते हैं एग मैयो सैन्विच बनाने के लिए यहां मैने चार सैन्विच ब्रेड लिये हैं इसके एड़्जिस को कट कर लिया है तीन उबले हुए अंडे तीन टेबल अगर आपके पास वाइपर पावडर नहीं है तो आप इस स्टेप को बिलकुल स्किप कर सकते हैं सबसे पहले हम अंडे लेंगे और एक फोक की मदद से स्माश कर लेंगे अंडों को अच्छे से माश करेंगे ताकि इसका लुक अच्छे से निकल आए हमारे सैन्वीचिस खाने में भी अच्छे लगेंगे और देखने में भी अच्छे लगेंगे अंडों को हमने अच्छे से माश कर लिया है अब हम लेंगे एक बोल उसमें दालेंगे मैश्ड अ अंडे, शिम्ला मर्च, ग्रेट ग्रेट, नमक स्वादनुसार, पेपर पावडर, निम्भुकर जूस, और मायनेज, इन सभी इंग्रिडियोन्स को हम अच्छे से मेक्स कर लेंगे, यह देखिए दोस्तों हमारा सैंविच फिलिंग बन कर तयार है, अब हम लेंगे दो स्लाइस प्रेट, एक स्लाइस के ओपर हम फिलिंग रखेंगे और इक्वेली स्प्रेट करेंगे. ब्रेट को फिल करने के बाद हम दूसरी स्लाइस से इसे कावर कर देंगे. चलिए हम हमारे दूसरे ब्रेट स्लाइस को भी इसी तरह से फिल कर लेते हैं. हमारे दूसरी स्लाइस पर फिल होकर बिल्कुल तैयार है. अब हम एक नाइफ की मदद से इसे कट कर लेंगे. यहां मैंने छोटे ट्राइंगल में कट किया है. ताकि बच्चों को खाने में आसानी हो. आप अपनी पसंद का कोई भी शेप दे सकते हैं. दोस्तों हमारे एग मैयो सैंविच बनकर तयार हैं. यह रेसिपी जरूर ट्राइ कीजिएगा. इसे बच्चे और बड़े दोनों ही पसंद करेंगे. अगर आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए. और अपने फ्रेंज और फामिली के साथ जरूर शेयर कीजिए. और अगर आप हमारे चानल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें. जल्दी मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ. तब तक के लिए स्टे होम, स्टे सेफ, टेक केर, बाबाई.